दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने hero splendor plus के आठ से भी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट्स आपको बताए कि आपको क्यों हीरो की splendor plus लेनी चाहिए। बट आज की इस वीडियो में हम आपको छह ऐसे पॉइंट बताने वाले हैं जिसकी वजह से आपको हीरो की splendor plus नहीं लेनी चाहिए। तो जो लोग splendor plus ले चुके हैं उनको बहुत बहुत बधाई। इस चीज का आप नोटिस कर लीजिएगा कि जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूं वो बहुत ज्यादा इंपैक्टफुल नहीं है। अगर आपने ले ली है तो कोई बात नहीं, गाड़ी बहुत अच्छी है, जो पॉइंट्स हैं उससे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज किया जा सकता है, अदरवाइज बाइक आपको काफी बेहतर मिलेगी। तो इस वीडियो में मैं आपको इसके निगेटिव पॉइंट्स बताने वाला हूं कि आपको splendor plus क्यों नहीं लेनी चाहिए। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले आप प्राइस के बारे में जान लीजिए। तो splendor plus में आपको टोटल तीन वेरिएंट मिल जाते हैं। पहला आपको splendor plus मिल जाएगा, दूसरा आपको स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक और तीसरा आपको splendor plus Xtec 2.0। But जो splendor plus है इसमें आपको तीन वेरिएंट मिलेंगे, जिसमें आपको ड्रम, I three S drum और I three S matte axis grey, ये तीन वेरिएंट आपको मिल जाते हैं। तीनों वेरिएंट की एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ड्रम वेरिएंट की ex showroom price seventy five thousand four hundred forty one rupees, पचहत्तर हजार चार सौ इकतालीस रुपए मिल जाती है। और आई थ्री एस ड्रम की एक्स शोरूम प्राइस आपको seventy six thousand seven hundred eighty four rupees, छिहत्तर हजार सात सौ चौरासी रुपए। और I three S matte axis grey colour variant की कीमत आपको seventy eight thousand two hundred eighty six rupees, अठहत्तर हजार दो सौ छियासी रुपए देखने को मिलेगी एक्स शोरूम प्राइस। अब splendor plus एक्सटेक की बात करें तो इसमें भी आपको दो वेरिएंट मिलेंगे, जिसमें पहला ड्रम जिसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको seventy nine thousand nine hundred eleven rupees और दूसरा आपको डिस्क वेरिएंट मिलता है जिसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको eighty three thousand four hundred sixty one rupees. तीसरा variant Splendor plus Xtec two point O जिसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको eighty two thousand nine hundred eleven rupees, बयासी हजार नौ सौ ग्यारह रुपए एक्स शोरूम प्राइस आपको मिलेगी। तो splendor plus के सभी वेरिएंट की मैंने आपको प्राइस बताई। अब हम बात करते हैं इसके निगेटिव पॉइंट्स की। तो देखिए, जो इसमें पहला निगेटिव पॉइंट है वो है इसके ब्रेकिंग से रिलेटेड। फ्रंट ब्रेक में आपको इसके ब्रेकिंग इशू देखने को मिल जाएगा। 130 mm का ड्रम ब्रेक फ्रंट में आपको मिल जाता है, बट जो ब्रेकिंग है वो आपको उतनी ज्यादा इंप्रेसिव देखने को नहीं मिलती है। आईबीएस ब्रेकिंग सिस्टम का सपोर्ट है, बट ब्रेकिंग बहुत ज्यादा बेहतर आपको नहीं मिलेगी। फ्रंट का जो ब्रेकिंग है वो आपको एवरेज ब्रेकिंग देखने को मिल जाएगा, सुपीरियर क्वालिटी का ब्रेकिंग क्वालिटी इसमें आपको नहीं मिलता है और ये इसका पहला निगेटिव पॉइंट होता है। दूसरे पॉइंट की बात करें तो दूसरा पॉइंट है हीटिंग इशू। तो देखिए, नॉर्मली सभी गाड़ियों में हीटिंग की इशू थोड़ी बहुत होती है, बट splendor plus में हीटिंग का इशू बहुत टाइम से चला आ रहा है और बहुत ज्यादा ये हीट हो जाती है। अगर गर्मियों की बात करें तो गर्मियों में ये बाइक बहुत ही ज्यादा, मतलब कि एक मानक के अनुसार से कहीं ज्यादा ये हीट हो जाती है। तो हीटिंग का इशू आपको splendor plus के सभी वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा और ये एक मेजर इशू है splendor plus का कि इसमें आपको हीटिंग का इशू देखने को मिलेगा। तीसरे पॉइंट की बात करें तो तीसरा पॉइंट है इसका सीट कंफर्ट। इसका जो सीट कंफर्ट है, फ्लैट सीट मिलती है, सीट ठीक ठाक कंफर्टेबल आपको मिल जाती है, बट सीट काफी आपको पतली देखने को मिलती है, जिसकी वजह से अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग करते हैं, लंबी दूरी तय करते हैं तो आपको प्रॉब्लम होने वाली है। कंफर्ट आपको ज़्यादा बेहतर देखने को नहीं मिलेगा। आपको अपने तशरीफ में पेन का आभास होगा क्योंकि सीट काफी पतली है और उनके लिए ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा जो थोड़े से हेल्दी होते हैं या फिर थोड़े से चौड़े होते हैं, उनके लिए ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है क्योंकि जो सीट है वो काफी पतली रखी गई है, जिसकी वजह से लंबी दूरी तय करने में इसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आती है। तो इसका जो सीट है काफी पतला है और ये इसका एक मेजर प्रॉब्लम भी है, इस चीज का आप नोटिस कर लीजिएगा। जो लोग थोड़े पतले होते हैं उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, बट हाँ अगर आप लंबी दूरी तय करते हैं तो चाहे आप पतले हो चाहे आप मोटे हो, आपको सीट से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी ही क्योंकि सीट काफी पतली आपको मिल जाएगी। चौथे पॉइंट की बात करें तो चौथा पॉइंट है इसका सस्पेंशन। स्टिफ सस्पेंशन क्वालिटी आपको इसमें मिल जाती है। तो जो इसका सस्पेंशन है फ्रंट का और रियर का, दोनों की जो क्वालिटी है वो आपको उतनी ज्यादा बेहतर और उतना ज्यादा रिस्पॉन्सिव सस्पेंशन देखने को नहीं मिलता है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको हाइड्रोलिक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है, लेकिन जो सस्पेंशन की क्वालिटी है वो बहुत ज्यादा बेहतर आपको नहीं मिलेगी। तो इसमें सस्पेंशन से भी रिलेटेड प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। पांचवें पॉइंट की बात करें तो पांचवा पॉइंट है इसकी प्राइस को लेके। Price hiked on base design performance. इसकी जो प्राइस है, बेस मॉडल की अगर हम प्राइस की बात करें तो बेस मॉडल में आपको बहुत ज्यादा फीचर्स नहीं मिलते हैं, बट इसकी प्राइस उसके हिसाब से काफी ज्यादा आपको देखने को मिलती है। यानी बेस मॉडल में आपको कोई फीचर्स नहीं मिलता है, बट अगर हम गाड़ी के फीचर्स के अकॉर्डिंग अगर हम इसकी प्राइस को कंपेयर करें तो प्राइस आपको काफी ज्यादा देखने को मिल जाती है। तो प्राइस से रिलेटेड इसमें आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा क्योंकि प्राइस इसकी बहुत ज्यादा है अकॉर्डिंग टू फीचर्स। इसमें फीचर्स आपको बहुत ज्यादा नहीं मिलते हैं, बट प्राइस आपको काफी हाइक देखने को मिलेगी। सातवें पॉइंट की बात करें तो सातवां पॉइंट है इसके वेरिएंट से related. Lots of confusion between variants. इसमें आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होने वाली है इसके वेरिएंट को लेके। जैसा कि मैंने आपको बताया कि splendor plus के अंदर में तीन वेरिएंट आ जाते हैं, जिसमें ड्रम, फिर आई थ्री एस ड्रम, उसके बाद आपको I three S matte axis grey colour देखने को मिल जाता है। उसके बाद इसमें splendor plus एक्सटेक आ जाता है, उसके अंदर भी आपको दो वेरिएंट मिल जाते हैं, ड्रम और डिस्क। उसके बाद splendor plus Xtec two point O top model आ जाता है, जिसमें सिंगल वेरिएंट ही मिलता है। तो इसके वेरिएंट जितने भी हैं उसकी वजह से बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है और सभी वेरिएंट की प्राइस आपको अलग अलग देखने को मिलती है। इवन इसके स्टिकर और ग्राफिक्स में भी बदलाव कर दिया जाता है तो इसकी प्राइस बढ़ जाती है। इस चीज का आप नोटिस कर लीजिएगा। तो इसके वेरिएंट के हिसाब से इसमें आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूजन देखने को मिलने वाली है। तो टोटल सात ये निगेटिव पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको बताया, जिसकी वजह से आपको splendor plus नहीं लेनी चाहिए। बट अगर आप splendor plus लवर हैं तो आप बाइक को ले सकते हैं। जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं ये उतने ज्यादा इफेक्टिव नहीं है। अगर आपको सही नॉलेज है और सही परख है तो आप इजीली इसके किसी भी एक वेरिएंट को चूज कर सकते हैं। अदरवाइज जो हीटिंग की प्रॉब्लम है वो तो रहेगी ही, उसे हटाया नहीं जा सकता।
जो सीट की प्रॉब्लम है वो भी रहेगी, इस चीज़ का आप नोटिस कर लीजिएगा। बट अगर आपको बहुत ज़्यादा दूरी तक राइड नहीं करना है तो बाइक लिया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है, कोई इशू नहीं है। बाइक अच्छी है, ऐसा नहीं है कि बाइक बुरी है, बट इस चीज़ का आप नोटिस कर लीजिएगा, कोई भी बाइक परफेक्ट नहीं होती है, तो हर बाइक में थोड़ी बहुत कमियां होती हैं जिसे हम कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, तो थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ आपको splendor plus में लेते वक्त करना पड़ेगा, इस चीज़ का आप नोटिस कर लीजिएगा। तो I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे, बट अभी भी आपका कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी तरफ से लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ, तब तक के लिए सभी दोस्तों को thank you, नमस्ते, जय हिंद।